हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आप सभी को मैं स्वागत करता हूं अपने चैनल hindi medium tech में। और आज इस वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूं कैसे आप जो YouTube का नया अपडेट आया है, जो टैक्स का फॉर्म है, कैसे आप उसको कंप्लीट कर सकते हैं, वो डॉक्यूमेंट कैसे जो है आप आगे बढ़ा सकते हैं अपने Google Adsense अकाउंट में। इस वीडियो में बहुत ही क्लियरली तरीके से मैं आप सभी को जो है वो बताने वाला हूं, Step By Step बताऊंगा, वैसे ही आप फॉलो करना। और जो है आपको जो नाम बोलूंगा मैं एंटर करने के लिए एक स्टेप आएगा, आपका एड्रेस और नाम वहां पे डालना जरूरी होता है। तो आपका जो आपने डॉक्यूमेंट पहले अपलोड किया था, जैसे पैन कार्ड हम प्रूफ आइडेंटिटी के लिए अपलोड करते हैं Google Adsense में, तभी हमको पेमेंट मिलती है। तो आप जो है अपने सेम टू सेम जिस पैन कार्ड को पहले आपने अपलोड किया था उसी पैन कार्ड के नेम को आपको वहां पे जो है डालना पड़ेगा। तो कंफ्यूज मत होइए, जो मैं स्टेप्स जैसे बताऊंगा वैसे ही आप फॉलो करेंगे तो आपका जो टैक्स का जो नया अपडेट आया है वो आप फिल कर पाएंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो में आगे बढ़ते हैं।
दोस्तों सबसे पहले आपको अपना Google Adsense अकाउंट ओपन कर लेना है। आपको यहाँ पे मैनेज टैक्स इंफॉर्मेशन का जो नोटिफिकेशन है यहाँ पे मिल जाएगा। सभी को ये नोटिफिकेशन आया हुआ है और अगर आपने फिल नहीं किया है तो इस पे आपको क्लिक कर देना होगा। फिर नीचे ऐड टैक्स इन्फो दिखेगा, उस पे जैसे ही हम टैप करेंगे, क्लिक करेंगे, यहाँ पे अकाउंट लॉगिन मारेगा मांगेगा, तो हम जो है अपने अकाउंट में लॉगिन हो जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको यूनाइटेड स्टेट्स टैक्स इंफॉर्मेशन का ये दिखेगा, तो इसमें आपको इंडिविजुअल पे क्लिक कर लेना है। अगर आप इंडिविजुअल हैं, मैं इंडिविजुअल हूं तो यहाँ पे इस पे जो है सेलेक्ट कर लूंगा। Are you citizen of resident of the United States, मतलब क्या आप अमेरिका में रहते हैं? तो हम अमेरिका में नहीं, इंडिया में रहते हैं, हम नो पे दबा देंगे और नेक्स्ट करेंगे। उसके बाद W eight B E N और W eight E C I दो यहाँ पे फॉर्म दिखेंगे। ये जो पहला वाला फॉर्म है ये कहता है कि मैं जो है नॉन नॉन यूएस इंडिविजुअल हूँ, यानी मैं यूएस में नहीं रहता हूँ और मैं एक इंडिविजुअल क्रिएटर हूँ। और दूसरा वाला अगर आप जो है बिजनेस करते हैं तो बिजनेस के लिए है, नॉन यूएस बिजनेस एंटिटी के लिए। तो हम इंडिविजुअल हैं तो पहले वाले पे सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद start W eight B E N form पे क्लिक करेंगे तो ये जो फॉर्म है वो वाला स्टार्ट होना शुरू हो जाएगा। यहाँ पे ये लोडिंग हो रहा है, इंटरनेट स्पीड पे डिपेंड करता है। उसके बाद जो है इस तरह का फॉर्म आ जाएगा। आपको अपनी कंट्री सेलेक्ट करनी होगी। सबसे पहले आपको बता दूं, जो इंडिविजुअल का नेम है, आपका जो पैन कार्ड पे नेम है जो आपने अपलोड किया था उसे एंटर कर लेना है यहाँ पे। तो मैंने एंटर कर लिया है और जो है हम यहाँ पे अपनी कंट्री को सेलेक्ट कर लेंगे। इंडिया है हमारी कंट्री, तो इंडिया पे यहाँ पे ऐसे टैप कर देंगे और बाकी की चीज़ें जो ये डी बी है उसे छोड़ देना है।
Foreign T I N T I N यानी टैक्स इंफॉर्मेशन नंबर होता है। बेसिकली हमारे इंडिया में क्या होता है, जो पैन कार्ड का नंबर होता है वही होता है। तो इसमें वो अपने पैन कार्ड को, पैन कार्ड के नंबर को जो है एंटर कर देना होगा। तो मैं यहाँ पे अपने पैन कार्ड का नंबर जो है एंटर कर लेता हूँ। आप भी इसमें अपने पैन कार्ड का नंबर एंटर कीजिए, फिर नेक्स्ट कीजिए। और यहाँ पे आपको एड्रेस का जो है लाइन दिखेगा, address line one, address line two. तो आपको यहाँ पे वही एड्रेस एंटर करना है जो आपने अपने Google Adsense में एंटर किया है। उस, जो उस इन्फॉर्मेशन को आप अपने पेमेंट्स या अकाउंट सेटिंग में जाके देख सकते हैं। सेम कॉपी एंड पेस्ट कर देना है आपके पुराने एड्रेस को इसमें, और अपने जो स्टेट को है, यहाँ पे तेलंगाना में रहता हूँ तो मैं तेलंगाना को जो है सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद mailing address is same as permanent वाले ऑप्शन को क्लिक कर लूँगा। नीचे वाली एड्रेस लाइन को फिल करने की ज़रूरत नहीं है, अगर आप कहीं शिफ्ट होते हैं तो उस, उसको वाले, उस वाले फॉर्म को जो है फिल करना होता है। तो यहाँ पे टैक्स ट्रीटी यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा आपको। तो इसमें क्या करना होगा आपको, are you claiming a reduced rate of withholding under a tax treaty, ये वाला जो हेडिंग है आप पढ़ेंगे तो आपको यहाँ पे येस और नो का ऑप्शन मिलेगा। तो हम यहाँ पे जो है यूएस के ट्रीटी, यूएस से जो है ट्रीटी करते हैं, हम इंडियंस हैं, तो resident of country claiming treaty with the US, तो यूएस के साथ हमारा ट्रीटी है। तो यहाँ पे हम एस पे क्लिक करके टिक करके उसके बाद हम अपनी कंट्री का नाम सेलेक्ट कर लेंगे इंडिया। तो इस तरह से जो है इसे फिल करना है। उसके जैसे आगे बढ़ेंगे, यहाँ पे स्पेशल रेट्स एंड कंडीशंस वाला जो ये ऑप्शन है यहाँ पे आ जाएगा। सर्विसेज में आपको एडसेंस दिखेगा, तो इसमें सिंपली आपको आर्टिकल सेवन सेलेक्ट कर लेना है और ज़ीरो परसेंट रिड्यूस रेट सेलेक्ट करना है। उसके बाद टिक कर लेना है यहाँ पे। फिर उसके बाद नीचे आना है, आर्टिकल एंड पैराग्राफ जो है इस पर क्लिक करना है, आर्टिकल ट्वेल्व सेलेक्ट करना है। फिर जो विथ होल्डिंग रेट है फिफ्टीन परसेंट जो है यहाँ पे अपना सेलेक्ट कर लेना होगा। फिर उसके बाद आपको टिक करना होगा जो इसके नीचे वाला ऑप्शन है। एंड यहाँ पे कॉपीराइट जैसे YouTube गूगल प्ले का यहाँ पे ऑप्शन मिलता है, तो इसमें भी आपको आर्टिकल ट्वेल्व सेलेक्ट करना है और फिफ्टीन परसेंट का रिड्यूस रेट यहाँ पे ले लेना है। फिर हम यहाँ पे जो है इस ऑप्शन को टिक कर लेंगे। उसके बाद नेक्स्ट का ऑप्शन दिखेगा, नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही नेक्स्ट ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे, हम जो है अपने दूसरे फॉर्म में चले जाएंगे, अपने डॉक्यूमेंट प्रीव्यू में। तो यहाँ पे ये लोड हो रहा है। उसके बाद हमको अपना यहाँ पे जो डॉक्यूमेंट हमने फिल किया है उसका प्रीव्यू दिख जाता है। तो हम यहाँ पे I confirm that I have reviewed the generated tax documents वाले ऑप्शन को टिक कर लेना है, सेलेक्ट कर लेना है, नेक्स्ट करना है। ये फुल लीगल नेम यहाँ पे जो ऑप्शन है आपके पैन कार्ड पे जैसा नेम है वैसा सेम टू सेम यहाँ पे एंटर कर देना है। तो यहाँ पे मैं जैसा मैंने अपना जो है अपने डैड का पैन कार्ड अपलोड किया था तो उस पे जो नेम है वही मैं यहाँ पे एंटर कर रहा हूँ।
तभी जो है हमारा जो ये प्रोसेस है ये सक्सेसफुल होगा। फिर यहाँ पे yes I am the person listed in the signature section, इस वाले ऑप्शन पे जो है क्लिक करना होगा कि मैं वही हूँ जो पैन कार्ड में हूँ। तो उसके बाद जो है हमें नेक्स्ट करना पड़ेगा। तो ये सभी चीज़ें केयरफुली फिल करनी होगी। उसके बाद activities and services performed in the US वाला ये जो हेडिंग है इस पर हमें नो कर देना है सिंपली। और नीचे स्टेटस चेंज एफिडेविट आपको दिखेगा, इसमें जो है I am providing tax info, ये वाला जो पहला इन्फो मतलब पहला वाला जो ऑप्शन है, अगर आपको कभी पेमेंट मिली है तो अगर मतलब पेमेंट मिली है तो आपको सेकंड वाला क्लिक करना होगा। अगर पेमेंट कभी भी नहीं मिली है तो आपको जो है पहला वाला यहाँ पे सेलेक्ट करना होता है। तो अगर आपके एडसेंस में जो है हंड्रेड डॉलर्स क्रॉस हुए हैं और आपके बैंक अकाउंट में आए हैं तो आपको जो है सेकंड वाला, एक बार भी अगर पेमेंट सिंपली मिली है तो सेकंड वाला सेलेक्ट कर लीजिए। अगर पेमेंट नहीं मिली है तो आपको फर्स्ट वाले को सेलेक्ट करना होता है। तो यहाँ पे जो है अपने हिसाब से आप अपना जो है सेलेक्ट कर लीजिए। नीचे आपको चेंजेस बोल के एक ऑप्शन दिखेगा, उस पर आपको कुछ नहीं करना है, जस्ट सबमिट के बटन पे दबा देना है। जैसे हम सबमिट पे दबाएंगे, ये जो सभी चीज़ें हमने टैक्स का जो इन्फॉर्मेशन है फिल किया है वो सबमिट हो जाएगा गूगल के पास। और यहाँ पे अप्रूव्ड दिखा रहा है और नीचे देखेंगे तो 15% यहाँ पे क्लेम हो चुका है और कॉपीराइट वाला 15% क्लेम हो चुका है। तो अब अपने जो है एडसेंस के बाहर आ जाना है आपको और कुछ नहीं करना है। उसके बाद आपको इस तरह तो आपको जो है गूगल की तरफ से एक ईमेल आ जाएगा जिसमें जो है आपकी कंफर्मेशन को दिया जाएगा कि आपका जो प्रोसेस है वो हो चुका है। तो इस तरह जो है आप अपने प्रोसेस को कंप्लीट कर सकते हैं।
तो दोस्तों ये इन स्टेप्स को जो है फॉलो कीजिए और कुछ भी डाउट है तो मुझे अपने जो है डाउट्स को कमेंट्स में लिख के बताइए, मैं सॉल्व करने की कोशिश पूरी करूंगा। इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ जो भी इस प्रॉब्लम को लेके परेशान है। आप सभी को जो है सॉल्यूशन मिल ही गया होगा। कैसा लगा वीडियो अपने ओपिनियंस शेयर करते हुए कमेंट बॉक्स में बताइए। वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए एंड चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर से कीजिए। मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में।